और राजस्थान के Bhilwara ज़िले के कोटड़ी उपखंड मुख्यालय पर बीती रात को सदर बाज़ार में स्थित दिगंबर Jain समाज के मंदिर हो गई। बता दें कि चोरी में चोर और पुलिस दोनों ही धोखा खा गए। हुआ कुछ यूँ कि मंदिर में भगवान के चढ़े स्वर्ण आभूषण को चोर नकली सोने का समझकर छोड़ गए। तो जब चोर मंदिर में चोरी कर रहे थे तो उनके साथी बाहर निगाहें रखे हुए थे। उसी समय रात में गश्त कर रही पुलिस की जीप में बैठे पुलिसकर्मी भी धोखा खा गए और पुलिस चोरों को पहचान नहीं पाए। आगे निकल गए और इस दौरान वैन और बाइक पर सवार होकर चोरी करने आए थे चोर। इन्होंने मंदिर से करीब चार लाख के छह किलो चांदी और उनतीस छत्र और दो से तीन लाख रुपए की नकदी दान पात्र तोड़कर निकाल ली है। लेकिन इस दौरान चोरी में चोर भगवान के चढ़े हुए स्वर्ण आभूषण को वहाँ रखे कलश और नकली सोने का समझकर धोखा खाकर वहीं छोड़कर चले गए। बड़ी बात यह रही कि जिस समय चोर मंदिर में चोरी कर रहे थे, उस समय सदर बाज़ार में मंदिर के बाहर पुलिस भी जीप से गश्त कर रही थी। चोर पुलिस जीप देखकर छिप गए और कुछ नीचे ज़मीन पर लेट गए। यही नहीं, पुलिस की जीप मंदिर से कुछ ही दूरी पर जाकर वापस मुड़कर भी आई। लेकिन इस बार भी पुलिस कर्मियों को मंदिर के अंदर हो रही चोरी और बाहर निगाह रखे हुए साथियों पर नज़र नहीं पड़ी। ऐसे में पुलिस का एक सिपाही और थाने की जीप सीसीटीवी फुटेज में मंदिर के बाहर गुजरते हुए साफ़ नज़र आ रही है, जो मंदिर में चोरी हो रही थी। और मानसून का कहर अभी भी देश के कई हिस्सों में देखने को मिल रहा है। लगातार मानसून ट्रफ रेखा की बात करें तो बीकानेर, ग्वालियर, पटना से होते हुए बंगाल की खाड़ी उत्तर पूर्व की ओर से गुजर रही है और इसी बीच कच्छ और उसके आसपास के इलाकों में चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र भी बना हुआ है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट के मुताबिक महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के कई इलाकों में भारी बारिश की गतिविधियाँ भी जारी हैं। ऐसे में मौसम विभाग के मुताबिक 7 से 9 सितंबर के बीच उत्तर पश्चिमी भारत के कई राज्यों में भारी बारिश की संभावना जताई गई। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तरी पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान में आंधी तूफ़ान के साथ भारी बारिश की आशंका जताई जा रही है। साथ ही राजस्थान में बरसात की गतिविधियाँ एक बार फिर से बढ़ सकती हैं, जिससे राजस्थान के जो तमाम इलाके हैं जो अभी भी सूखा पड़ा है, जहाँ पर सूखे का सामना कर रहे हैं, वहाँ पर बारिश की बौछार पड़ सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार बंगाल की खाड़ी में एक परिसंचरण तंत्र बन गया है, जो कि सतह से 4.5 किलोमीटर ऊपर एक विस्तृत है। इसके प्रभाव से आज एक कम दबाव का सिस्टम बंगाल की खाड़ी से उत्तरी और पूर्व मध्य भागों की तरफ़ बनेगा, जिसकी वजह से इसका जो असर है वो पूर्वी राजस्थान के आगामी दिनों में मानसून सक्रिय हो जाएगा। ऐसे मौसम विभाग केंद्र की तरफ़ से ये कहा गया है कि उदयपुर और कोटा संभाग के जिलों में 8 सितंबर से कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। आगे सिस्टम का असर कमोबेश पूरे राजस्थान में भी देखने को मिल सकता है, जिससे प्रदेश में 16 सितंबर तक बरसात होने के आसार रहेंगे।
और आपको बता दें कि राजस्थान में छह जिलों की करीब अठहत्तर पंचायत पर समितियों पर और सभी जिलों के जिला मुख्यालयों के वार्ड सदस्य पदों पर हुए चुनाव का परिणाम आ चुका है। तो वहीं अब सभी की निगाहें जिला प्रमुख और प्रधान के चुनाव पर टिकी हुई हैं। ये चुनाव आज होने वाले हैं और इसी के लिए न केवल दोनों प्रमुख पार्टियां बल्कि प्रशासन भी तैयारियों में जुटा हुआ था। जयपुर में जिला प्रमुख का चुनाव जिला परिषद मुख्यालय पर किया गया, जबकि प्रधान के चुनाव पंचायत समितियों में होंगे। इसी बीच जिला प्रमुख और उप प्रधान का चुनाव इसके अगले दिन यानी कि सात सितंबर को किया जाएगा। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि जिला प्रमुख और उप जिला प्रमुख के लिए चुनाव की पूरी प्रक्रिया जिला परिषद ऑफिस में की जाएगी।